हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ ये क्यूट सा पाउच DIY शेयर करने जा रही हूँ। देखेंगे आगे वीडियो में ये पाउच मैंने किस चीज़ से बनाया है, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहें। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ली है एक क्यूट सी अपने भांजी की स्कर्ट। अब मैं इसके ऊपर पहले कुछ मार्क्स वगैरह लगा लूँगी ताकि हम इसको, इसकी कटिंग वगैरह थोड़ी हमें करनी पड़ेगी, तो उस मार्क्स के अकॉर्डिंगली मैं वहाँ वहाँ मार्क लगा लूँगी जहाँ पे मुझे फाइनल स्टिचिंग देनी है इसकी। तो मैंने दोनों तरफ मार्क कर लिया है। अब पहले मैं क्या करूँगी, जो स्कर्ट की साइड्स हैं उनको पहले ओपन कर लूँगी। इनको मैं दोनों तरफ से कट करके ओपन कर लूँगी ताकि हमें स्टिचिंग करने में भी प्रॉब्लम ना आए। और उसके बाद हम कुछ जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको भी हम कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद मैं इसको टर्न करके अब मैं इसको स्टिच कर रही हूँ। पहले मैं साइड्स को स्टिच करूँगी, उसके बाद मैं नीचे से भी इसको स्टिच कर लूँगी। मैं इसको क्लोज़ करके साइड से स्टिचिंग कर रही हूँ। इसको स्टिचिंग करने के लिए मैं नीडल और थ्रेड का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास स्विंग मशीन है तो आप स्विंग मशीन का यूज़ भी कर सकते हैं। अब मैंने दोनों साइड्स को सीव कर लिया है और नीचे की साइड को भी सीव कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर एक पॉम-पॉम कल, वाइट कलर की लेस से इसको डेकोरेट भी कर दूंगी ताकि हमारी जो सिलाई वगैरह है वो भी नज़र ना आए। और उसके बाद इसी से ही मैं इसकी
चेन भी बना दूंगी। इसको मैं नीडल और थ्रेड की हेल्प के साथ सेव कर रही हूँ। अब मैंने इसको क्लोज़ करने के लिए स्टिच बटन्स लगा दिए हैं। इससे क्या है, हम इजीली अपने पाउच को बंद भी कर सकते हैं। मेरे पास एक पुरानी जीन की पॉकेट पड़ी थी, अब मैं इसको अंदर की तरफ लगा रही हूँ ताकि हम, हम जब भी अपने पाउच में कुछ छोटी चीज़ रखनी चाहें, जैसे या मनी वगैरह भी रखनी चाहें, तो उसको इजीली इसमें रख सकते हैं। इसको भी मैं नीडल और थ्रेड की हेल्प के साथ ही सिव कर रही हूँ। अब हम अपने पाउच को थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। इसके लिए मैंने कुछ सिल्वर कलर के स्टोन्स वगैरह लिए हैं जिससे मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ। और इसको लगाने के बाद हमारा क्यूट सा पाउच रेडी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये हमारा जीन्स रीयूज़ आइडिया अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।
और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिए ताकि आपको वीडियो की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thanks for watching.